हर रोज खाएं ये पांच चीजी कभी बूरे नहीं होंगे और पूरी जिंदगी सुगरोग, कोलोस्टोल, पेट के रोग, मोटापा, जोडों का दर्द, कमजोर आँखें और दिल से जोड़ी बिमारियां आपको कभी नहीं होंगे नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वरियों में हम आपके लिए पांच ऐसी चमतकारी चीजों के लेकर आई हैं, जिनका आपने हर रोज सेवन करना है, और यदि आप दोस्तों इनका हर रोज सेवन करेंगे, तब आपको इनके चमतकारी का फाइदे दिखाए देंगे, और आपको जीवन में कभी बुढ़ापा नहीं आएगा दोस्तो आपके चहरे पर कभी जुरिया नहीं पड़ेंगी और आपके चहरे पर हमेशा तेज बना रहेगा यनि आपकी उमर बढ़ने की परकिरिया रुक जाएगी आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा दोस्तो डाइबटीज की बीमारी का इलाज है जीजे यानि यदि आपको सुगर की बीमारी है तो उसको कंट्रोल करने का काम करेंगी और यदि आप आज बिलकुल सवस्त हैं और इनका सेवन करते हैं तब आप हमेशा इस डाइबटीज की बीमारी से बचे रहेंगे दोस्तो यदि आपके सरीर में bad cholesterol बहुत अधिक बड़ा हुआ है तो ये नुसका उस बड़े हुए bad cholesterol का भी इलाज है और आपके सरीर में bad cholesterol की मातरा को कम करेगा और अच्छे cholesterol की मातरा को बढ़ाएगा और दोस्तो यदि आपके सरीर का cholesterol बिल्कुल सही हो जाएगा तब आपको जीवन में कभी heart blockage भी नहीं होगी और यदि आपको heart blockage नहीं है तब आपको heart attack भी नहीं आएगा और आप अपने इस पेट की चर्वी को कम करना चाहते हैं तब भी ये चीज़ें आपके लिए किसी वर्दान से कम नहीं है क्योंकि ये आपके मुटापे को तेजी से कम करने का काम करेंगी आपकी पेट के साथ साथ कंदे, कमर और जांगो की चर्वी भी बिंगल जाएगी आप बिलकुल सिलीम और फिट बन जाएगे सिलीम बोड़ी के मालिक बन जाएगे दोस्तो यदि आपकी आँखों पर चस्मा लगा हुआ है और आप अपनी आँखों से चस्मे को हटाना चाहते हैं और अपनी आँखों की रोसनी को बढ़ाना चाहते हैं तब भी आपको इन पांच चीजों का हरो सेवन करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपकी आँखों की रोसनी बढ़ जाएगी तब भी आपको इन पांच चीजों का सेवन करना चाहिए क्योंकि यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके सरीर की कैल्सियम की कमी पूरी हो जाएगी क्योंकि ये पांचों चीजें कैल्सियम का खजान है और आपके सरीर की हाडियों को वजर के समान मसबूत बना देती है दोस्तों यदि आपको जोणों का दर्द है घुटनों का दर्द है हाथ दर्द है पैर दर्द है कंदे का दर्द है या कलाई का दर्द है दर्द नहीं होगा यानि ये आपके सभी तरहें के दर्दों का भी इलाज है दोस्तों इसके साथ में दोस्तों ये नुस्का आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सक्ती को भी बहुत आदिक बढ़ा देगा और यदि आपके सरीर में रोगों से लड़ने की सक्ति हाई होगी तब आप बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे यनि बहुत त्रहें की बीमारियां आपके आसपास नहीं आएगी और आपके चहरे पर तेज आ जाएगा दोस्तों आपको पेट के रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा आपका पाचन तंतर मस्बूत बन जाएगा आपको कभी कबज पेट में गैस और इस एस्टिटी की समस्या नहीं होगी और दोस्तों ये कबज पेट में गैस और एस्टिटी ही है जो हमारे सरीर के बहतर त्रहे के रोगों का कान बनती है दोस्तों आपके सरीर में खून की कमी पुरी हो जाएगी आपको खून की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा और ना सिर्फ आपके सरीर में खून की कमी पुरी होगी बलकि आपके सरीर का खून साफ हो जाएगा उसमें कोई गंदगी नहीं होगी और यदि आपके सरीर का खून साफ है तब आपके चेहरे पर तेज आ जाएगा आपकी सुंदरता निखर जाएगी आपका चेहरा बिलकुल जमा बन जाएगा और आपको कभी कोई भी विमारी नह इनका आपने हरोज सेवन करना है. तो चलिए आपर को बताते हैं, कि ये पांच चीजे है क्या, और आपने इनका सेवन करना कैसे है. दोस्तो, पहली जो चीज है, वो है सफेद झिल, और सफेद दिल के फाइदे हम सभी जानते हैं. ये कैलसियम का खजाना है और हमारे पाचंतंतर को मस्बूत बनाने का काम करता है मुटापे को कम करता है और हमें सलीम और फिट बनाता है हमारे सरीर में अनर्जी को बरकार रखता है हमारे सरीर की हर तरह की कमजोरी का इलाज करता है ये है सफेती खाने का तरीका मैं इस वीडियो के आखिर में आपको बताऊगा दोसरी चीज है किसमिस और दोस्तो किसमिस को भी हम सब जानते ही हैं किसमिस खून बनाने की मसीन है और आपके सरीर की खून की कमे के साथ साथ खून की गंदगी को भी साफ करती है आपके सरीर की हारत रहें की कमजोरी का इलाज करती है किसमिस और जो तीसरी समें चीज है वो है दोस्तो रागी दोस्तो रागी के भी बहुत सारे फाइदी है और दोस्तो करनाटक साइड में तो रागी बहुत अधिक पाई भी जाती है और वहां के लोग इसका बहुत अधिक सेवन भी करते हैं दोस्तों ये बहुत अधिक चमतकारी चीज है ये आपके सरीर के बहुत त्रहें के रोगों का इलाज करती है आपके सरीर की इम्यून पावर को बढ़ाती है आपके सरीर को गठिला बनाती है आपके सरीर की कमजोड़ी का इलाज करती है और जो अगली समें चीज है वो है दोस्तोचिया सीट और दोस्तोचिया सीट के फाइद भी आप जानते ही होंगे क्योगी चीया सीट से मुटापा बड़ी तेजी से कम होता है सुगर लेवल को कंट्रोल करने का काम करती है हार्ट ब्लोके से बचाती है कोलोस्टोल को सही करती है आपके पेट के रोगों का इलाज करती है पांचन दंदर को मसबोत बनाने का काम करती है और जो पांचवी चीज है वो है दोस्तो सेव और दोस्तो सेव के बारे में तो कहा भी जाता है कि यदि कोई व्यक्टी हररोज सेव का सेवन करता है तब उसको जीवन में कभी भी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पढ़ती तो रागी, रागी की या तो आपने रोटी बना कर खानी है, या आप हालवाइस का बना सकते हैं, या किसी भी तरीके से इडली बना सकते हैं, या किसी भी तरीके से आपने रागी का हरोज सेवन करना है, और अगर आप रोटी के रूम में करेंगे, तब और भी बढ़िया है, अब बात आती है तिल, किस्मिस और चीया सील की दोस्तों आपने क्या करना है एक गिलास पानी लेना है और उसमें एक चमश तिल डालने हैं दस किस्मिस डालनी है और एक चमश डालनी है चीया सील इनको रात बर के लिए आपने भीगोकर रख देना है और सुबे बासी मूँ आपने क्या करना है इनको दूद के साथ इनकी समूदी बनानी है और समूदी बना कर इनका सेवन करना है आपने हर रोज बासी में इन तीनों का सेवन आपने ऐसे करना है और अब आ गई आप सेव की बात तो सेव को आपने हर रोज 11 से 12 बजे के बीचन नहीं होगी, आपके चेहरे पर तेज आ जाएगा, आपको कभी बुरापा नहीं आएगा दोस्तों, आपके डाइबटीज बिलकुल कंट्रोल हो जाएगी, आपको डाइबटीज की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा, डाइबटीज वाले इसमें किस्मिस का प्रयोग ना करें, वैसे चार से पांच किस्मिस का प्रयोग कर रहे थे तो उससे उनको कोई प्रोब्लम भी नहीं होगी, आपको कभी हार्ट ब्लोकेज नहीं होगी, ना आपको हार्ट अटेक आएगा, दोस्तों, पेट के रोग बिलकुल सही हो जाएगी, आपको कबज, गैस और पेट की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा, दोस्तों, आपको मुटापा नहीं आएगा, आपका मुटापा बिलकुल सही हो जायेगा, आपकी आँखों से चस्मा उतर जाएगा, आपके सरीर की रोगों से लड़ने की सकती, इम्म् Harmon पावर हाई होगी, रोगों से लड़ने क समान मसबूत बन जाएगी, खून की कमी का इलाज हो जाएगा, तो दोस्तों, आप भी आज से ही इन पाँचों चीजों का सेवन सुरू करतीजी, यदि आप सवस्त रहना चाहते हैं, और हर्त रहें की बीमारी से बचे रहना चाहते हैं, तो दोस्तों, यह थी आते रहें, धन्यवाद दोस्तों